आज की रेसिपी बहुत ही ख़ास है। आज हम बनाने वाले हैं सुपर टेस्टी pizza पराठा, जिसे आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर या बच्चों के टिफ़िन के लिए कभी भी आसानी से तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले एक बोल में आपको बारीक कटा हुआ प्याज डालना है। बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालें इसमें, बारीक कटा हुआ टमाटर डालें। टमाटर के बीज हमने हटा दिए हैं। थोड़ा सा स्वीट कॉर्न मैंने इसके अंदर डाल दिया है और इसमें एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाली है। अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कैबेज यानी कि पत्ता गोभी। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, इसमें जाएगा थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा ऑरिगेनो। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चीज़, जो कि बच्चों को बहुत पसंद होता है। अब भाई pizza पराठा बनाया जा रहा है तो इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। और अब इसके बाद यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच टमाटो सॉस। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस ना हो ना तो केवल टमाटो सॉस डालकर भी काम चलाया जा सकता है। बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को आपको मिक्स कर देना है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सी स्टफिंग है तैयार। अब मैंने गेहूं का आटा लगाया था और उसकी ये एक लोई बना ली है। नॉर्मल जो आप चपाती के लिए घर में आटा लगाते हैं ना, बस वैसे ही इसे लगाया था। अब इसके ऊपर हमें सूखा आटा डालना है और इसे बेलना है। तो देखिए यहाँ पर ना आपको एक बड़ी सी चपाती बेलनी है, एक पतली और बड़ी सी चपाती बेलिएगा। बीच बीच में अगर ज़रूरत हो ना तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालें और इसे अच्छे से बेलें। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से हमने एक बड़ी सी पतली चपाती बेलकर तैयार कर ली है। अब इस चपाती के ऊपर मैंने एक चम्मच टमाटो सॉस डाल दिया है। इस सॉस को ना पूरी चपाती पर ऐसे स्प्रेड कर देंगे। अब इसके बाद ना जो हमने स्टफिंग तैयार की है वो हम इसके अंदर रखने वाले हैं। ज़्यादा मात्रा में आपको ये स्टफिंग इसके अंदर रखनी है और इसे ना पूरे पराठे पर फैलाना नहीं है, सेंटर में इसे रखें और इस तरह से स्क्वायर शेप दें। तो ये देखिए हमने इस तरीके से एक स्क्वायर इसका बना दिया है और अब इसके ऊपर हम डाल देंगे यहाँ पर चीज़ और बस अब आपको इसे ऐसे फोल्ड करना है। इस तरह फोल्ड करके हाथों से थोड़ा दबा देंगे, फिर इधर से उठाएंगे और इसके ऊपर इसे फोल्ड करेंगे और बस हाथों से इसे भी थोड़ा दबा दें। अब इस साइड से भी उठाकर ऐसे फोल्ड करना है और इसे ना अच्छे से हाथों से दबाना है ताकि इसे ये खुले नहीं। अब हमने देखिए इसे सभी तरफ से अच्छे से पैक करके हाथों से दबा दिया है। इसे अब बेलना नहीं है, पराठा आपका तैयार है। अब गैस पर कोई भी तवा या पैन रखें और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल या घी लगाएं और उसके बाद ये पराठा इसमें डाल दीजिए। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। एक तरफ से थोड़ा सा इसे सिकने देंगे और उसके बाद ना हम इसे पलट देंगे।
और अब ना आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी या ऑयल लगा दें और दूसरी तरफ से इसे थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर सिकने दें। ये पराठे ना बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो अगर आपके बच्चे स्कूल का टिफ़िन जो है वो वापस ले आते हैं, पराठे फिनिश करके नहीं आते हैं, तो आप ये मज़ेदार से पिज़्ज़ा पराठे उन्हें बनाकर दे सकते हैं और बच्चे ने फिनिश करके ही घर आएंगे। तो दोनों तरफ से उलट पलट कर हल्का हल्का दबा दबा कर इसे सेक लेना है। बहुत ही मज़ेदार सा Paratha ये तैयार होता है। अब देखिए इसके जो साइड्स हैं उन्हें सेकने के लिए आप पराठे को इस तरीके से खड़ा करके सेक सकते हैं। इसके किनारे अच्छे से सिक जाएंगे और बहुत ही बढ़िया Paratha तैयार होगा।
अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पर देखिए पराठे को अच्छे से सेक लिया है, इसे निकाल लेते हैं। बहुत ही यम्मी Paratha बना है। मेरे घर में ना ये Paratha सबको पसंद है। इस पराठे की सबसे अच्छी बात ये है, ये बहुत ही टेस्टी है, हेल्दी है, क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी सब्जियों का इस्तेमाल किया है। Paratha बनाने के लिए कोई मैदा वगैरह इस्तेमाल नहीं की है। तो जो लोग पिज़्ज़ा खाने के शौकीन हैं ना, उनको ये Paratha बहुत पसंद आएगा। तो आप भी अपने घर में ये मज़ेदार सा टेस्टी pizza paratha बनाइए, सबको खिलाइए और कमेंट करिए आपको ये कैसा लगा।